परसाद बाणी गुरू गुरू है बाणी वेच बाणी अमरत सारे गुरू बाणी कह सेवक जनमान प्रताख गुरू निस्तारे डंडाउत बंदना अनकबार सर्बकला समरत डोलन ते राखो प्रबू नानक देकार हाथ डोलन ते राखो प्रबू नानक देकार हाथ जुग जुग अटल लोग पर लोग दे राखे चवर शतर तखा दे मालक दो जहान दे वाले निमानेयां दे मान नितानेयां दे तान तंतन साहब सिरी गुरू ग्रन साहब सचे पाथ्षा जी दिपावन पवितर हजूरीच जुड बैठी गुरू रूप खाल्सा साथ संगजी एक बारी फिर फते दी सांज करिये वाह गुरू जी का खाल्सा वाह गुरू जी की फते सिख पंथ दे महान तिपावन पवितर अस्थान गुर्द्वारा बंगला साहब इखे तंतन साहब सिरीगुरु ग्रण साहब सचे पाथिश्य दी पावन पवितर हजूरी अंदर जिनने आपां सतुगरां दी बोल सुनन वास्ते एकठी होएया बहुत बड़े पागां बालेया सतुगरां दी बाणी सतुगरां दे बोल सुननन दा सुपाग समा उसनू प्रापत उन्द है जिदे ते अकाल पुर्खदी किरपा उन्द है बक्षिश उन्द है समुच्चा गुरु खाल सा पंथ तंतन साहिब सिरी गुरु तेग बहादर सा उस्चे पाथशा जीदा चार सो साला प्रकाश पर विश्यताब्दी रूप दे विच मना रहे दुनिया पर दे विच सिख संस्थावाँ वलों गुर्द्वारा परबंदक केमेटियां वलों इस महान परकाश परबन समर्पत गुर्मत समागम सैमिनार होर गुरु के मतदा परचार परसार करन वास्ते समागम उलिके जारे ने बड़े इस जोग फैसला मान जोग सिंग साहिब ग्यानी रंजी सिंग जी हेड ग्रंती गुर्द्वारा बंगला साहिब दा के एस अस्थान दे उते इस महान परकाश परबन समर्पत नौमे पाथशा तानगुरु तेग बहादर साहिव सचे पाथशा दी पावन बानी दी जड़ी है ओ कथा बख्यान संगत उनों सुनाया जाए और टीवी माधियम दे राही दुनिया पर दी सिक संगत जड़ी है नौमे पाथशा दी बानी ते बानी दी विचार बारे जानकारी हासल करे तानगुरु तेग बहादर साहिव सचे पाथशा दे उनाहट शबद ने और सतवन्जा सलोक ने रोजाना एक शबद ते एक सलोक दी व्याख्या इस अस्थान तों संगता नों सरवन कराई जानाई है सिंग साब जी पासों जो नौमे पाथशा दा अपाने शबद सुने हैं सलोक सुने हैं उन्नेवे नंबर दा एदी व्याख्या अपाने सुनने हैं और समझन दा यतन करना है गुरू सब्सक्राइब भी आए ते असी गुरू दे सखे आर्थियां वदे आर्थियां गुरू समझाओन वास्ते सानों कुछ सवाल कर देने जिमें अध्यापक जमात दे बिच बच्चियां नो पुष्द है कि बच्चियों तानों पता है पारदी रास तानी केड़ी है बच्चिय खमोश रहन देने नहीं पता हुंदा फिर आप अध्यापक जबाब देने कि बच्चियों पारदी रास तानी जिड़ी है वो पाई दिल्ली है इसे तरह कोई होर सवाल कर दे बच्चियों तानों ऐस गल्दा पता है बच्चे चुपकार जान देने खमोश हो जान देने फिर अद्यापक जड़ा है वो जवाब दिन दे कि पाई एस सवाल दा जवाब जड़ा है वो आए इमें नौमें पाथशा तान गुरु तेग बहादर साहब जीदा जड़ा इस शबद है ना असी सुने आई संग साहब जीदे मुखार बिंदतों उदे विचे नौमें पाथशा तान गुरु तेग बहादर साहब माराज पहला सवाल कर देने साहब सवाल कर देने कहलो या कहलो के मनुखदी समस्या बियान कर देने मनुखदा दर्द बियान कर देने मनुखदी पीड़ा बियान कर देने शबद दा मुखपाव रहाओ दी पंक्ती चिसमोय है और रहाओ दी पंक्ती शबद दे अरम दे विच सवाइमान है जिन्ने को वड़े पागां सदका अपां सदगुरां दी गोद विच बैठे हैं आउ मनों बरतियां एकागर कर लेए गुरु के शबद विच त्यान जोड़ दियां सारी संगत गज के अखो सतनाम सिरी वाही गुरुजी वाही गुरुजी सोरठ महला नावां प्राने काउन उपाव कर जाते पगत राम की पावे जम को त्रास हरे रहाओ सोरठ रागदा नाएं महला नावा नावे पाथशा तानुगुरु तेग बहादर सह महाराजदा इपावन शबद है उन सद्गुरु जी समस्वया ब्यान कर देले कैंदे प्रानी काउन उपाव कर रहे है प्रानी जीड़ा है एक केड़ा उपा करे उपा दा मतल मुन्द है कोई टांग कोई तरिका कोई व्याओं तो केड़ी करे प्रानी महाराई कादे वास्ते प्राणी किड़ा है कौन उपाओ करे किड़ा उपा करे तता नुगुरु तेग बहादर सा है महाराज रहाओ दी दूजी पंगती चे कहन दे ने कहन दे जाते पगत राम की पावै इत्थे पगत दे तत्ते नूँ सिहारी लगी है जदों सी संस्कृत या हिंदी दे विच पगती लिखांगे न ते तावनु सिहारी नाली लिखांगे ये मूलंगं का वज़ो लगी है इदा उचारन बेशा को पगत है लेकन अर्थे दे पगती किंदे प्रानी कौन उपाओ करे जाते पगत राम की पाव है जैस उपा नाल ओ प्रमात्मा दी पगती पा सके वाई गुरु दी पगती पा सके जड़ा सारे संसार चरम्या है जड़ा सारे संसार दे कन कन दे विच बैठे ओस वाई गुरु दी पगती नू प्रापत करन वास्ते प्राणी जिड़ा है वो केड़ा उपा करें पाई दसो जम को त्रास हर है जीदे नाल जमान दा जिड़ा डार है त्रास ता मतलब हुंदा है डार जीदे नाल जमान दा डार जिड़ा है वो खतम होजे सब तो बटा जम जिड़ा है ना गुरु प्यारियो जड़ा सानू चुम्ड़े है ओ हमें है सब तो बटा हमें दीरग रोग है मारा इने बानी चेनू दीरग रोग के है दीरग रोग ए छोट जे फेर काम, क्रोध, लोब, मो, हंकार, इर्खा, निंदिया, चुगली, साड़ा, दवैश, मौत दा पह ड़ई, ये सब जामने जड़ा माउत दा पह recovered न इवी जामना बन्दा बहुत कब रहुदे हैं माउत तो मैं चाली है ना वसा, मैं चाली ना वसा, मैं चाली है ना वसा मारज केंदे, ये पह खत्म होजे जामदा जामदा, पह खत्म होजे वाई गुरु दी पगती मलचे ये दे वास्थे कीड़ा उपा करना चाहिए दे पराणी कीड़ा टांग वरते पराणी कीड़ा तरीका वरते ये होन सवाल घुर प्यारियो तानुगुरु तेग बहादर साह्य महाराज़ दे जड़े सानु सत्गुरा ने गुर प्यारियों कीते ने जड़े असी सुन रहे है बानी दा संबोधन जड़े है ना गुर प्यारियों सानु है जड़े असी सुन दे पाए है चाहे असी पाथशा दे हजूर बैठके सुन दे पाए है चाहिए असी टीवी माधियम राही करांदे वेचे सुन रहे हैं सानु महाराज पुष्दे ने के पाई दसो खां परानी केड़ा उपा करे जी दे नाल उन्हों वाई गुरुदी पगती मिल जे ते जमांदा पैखात मोजे केड़ा टंग बरते केड़ा तरीका बरते मारा तरीके तै दुनिया चे बहुत लोग बरतदे है कोई भरत马ट रखदे कोई तीरतां ते नहुन दे कोई पिंडे स्वा मलदे कोई जटामा बना लेंदे कोई गुरु प्यारीओ कंदरां चे बैंजान दे कोई बस्तर हीन हो जान दा है नांगा हो जान दा है कोई गुरु प्यारी हूँ कोई किसे किसम्दा उपा कर दा है कोई किसे किसम्दा उपा कर दा है कोई किसे किसम्दा उपा कर दा है तन गुरु अरजन देव जी माराज ने एक पावन शब्द दे विच्छ सानू समझाया है वो केंदे ए जड़े उपाय न ए सानू जमातों बचा नी सकते पाठ पड़ियो और बेद बिचारियो निवल पयंगम सादे पंच जनासियों संगना छुटकियो अधक अहंग बुद बदे मकसद था एए ना के साड़ा होमे नालों खेडा छुट जाए साड़ा काम, क्रोध, लोब, मोह, हंकार नालों खेडा छुट जाए पर केंदे इनना नालों खेडा छुटिया नहीं है ते जिदों खेडा ही नहीं छुटिया ते फिर सानू कर्म करंदा फैदा की यह पाई बड़े कर्म करके देखे ने बड़े कर्म करके देखे ने तन गुरू अरजन देव जी महराज केंदे पाठ पड़ेओ और बेद बिचारेओ निवल पो यंगम सादे पांच जनासियों संगना छुटकेओ अधिक अहं भुद बादे प्यारे इन बिद मिलन ना जाई मैं किये कर्म अनेका इनना टांग तरीक है नाले मिलिया नहीं जा सकता अनेका कर्म करके देखे हार परियो स्वामी के द्वार है दीजै बुद बबेका हार के मालक दी शर्नी पाई है मिमाराज तुसी सामनों समझाओ केड़ा तरीक है केड़ा टांग है जीदे नाल असी बच सकते है जीदे नाल असी बच सकते है तुसी दस्वामाराज क्योंकि असी ता तो अड़ी शर्न चा गए है तो अड़े कोल आ गए है तुसी यो सनु समझाओ कि केड़ा तरीक है चिदे नाला असी बाच सकते हैं इस सारे कासे तो क्योंकि जम्ह तो छुटकारा होना बड़ा लाजमी है मौट दे पै़ तो बचना बड़ा लाजमी है छुटना बड़ा लाजमी है एतान गुरु ते एक बहादर साय महराज रहाओ दी पंक्ती दे विच गुरु प्यारियों बचन केंदे रहाओ दी पंक्ती दो बाद गुरु प्यारियों कुछ सवाल होर कर दे की आख देने त्यान देओ काउन कर्म बिद्या कहो कैसी तर्म काउन फुन करई केंदे काउन कर्म केड़ा कर्म है बिद्या कहो कैसी दसो केंदे बिद्या केड़ी है केड़ी सिख्या लगए केड़ी एजूकेशन जड़ी यासी हासल करिए तर्म काउन फुन करई फिर केड़ा तर्म करिए केड़े तर्मनों मन निए कहा दे वास्ते जाते पकत राम की पाव है जमको तरा सहराए जीदे नलवाई गुरू दी पगती मिलजे जमातों छुटकारा मिलजे एदे वास्ते कौन कर्म केड़ा कर्म करिये बिद्या कहो कैसी केड़ी बिद्या प्रापत करिये केड़ी एजूकेशन लईए केड़ी सिख्या लईए तर्म काउन फन करई और तर्म केड़ा तर्म करिये तर्म भी बड़े एथी हिंदू है जैन है, बोध है इसाई है, इसलाम है महारा सकने पतो नहीं किन्ने को तर्म है किन्ने को मात मतांतर है फिर इन्ना तर्मा दे अंदर अग्गे गां शाखामा ने, संपरदामा ने साड़े ता उंगलां ते गिन सकते हैं असी अपने तर्मदियां संपरदामा नो साई तर्मदिय अंदर हिंदू तर्मदिय अंदर इन्नियां संपरदामा ने गिननियां उखियां ने गिननियां उखियां ते इना संपरदामा दे बिचकार मत पेद भी है कि ते मर्यादा नू लेके कि ते ख्याला नू लेके पर चगड़ा नहीं मिलेगा गुरु प्यारीता नू चगड़ा साधे ची मिलेगा चगड़ा गड़ा वो साधे ची मिलेगा हालां के साथे अंदर संपरदामा दी जड़ी गिनती है न उंगलां ते गिन साकते हैं सो ते इना बड़े तर्मा चे संपरदामा दी गिनती ऐनी है के गिननी यह अखियाने फिर जिनने इना चे मातपेद है साथे च उनने मातपेद भी है ने पर इना चे चगड़ा कोई नहीं मिलेगा साठे चे चगड़े मिलने यह पता नहीं की गुरू दी कला है गुरू प्यारियों तान गुरू ते एक बहादर सह महाराज केंदे ने केंदे काउन कर्म केड़ा कर्म है पाई बिद्या कहो कैसी केड़ी बिद्या पाई तर्म काउन फुन करई ते केड़ा तर्म करिये जाते पगत राम की पावे जम को तरास हरे जी दे नलवाई गुरू दी पगती मिलजे ते जमान दा पहे मुक जाए फिर स्वाल कर देने तान गुरू ते एक बहादर सह महाराज कि ने स्वाल कर रहे ने देखो काउन नाम गुर जा के सिमर है पावसागर का उतर है केंदे नाम केड़ है पाई नाम केड़ है काउन नाम गुर जा के सिमर है जिस गुरू तू लेकि असी नाम सिमरी है उनाम केड़ है पावसागर का उतार है जीदे नल पावसागर नो उतार सकी नाम भी गुड़ प्यारियों बड़े बना रखे है न कोई कहन दा फलाना नाम है दो चा रखरानों जोड़के न एक पंगती बना लन देने कहन दे ए नाम जपन है दूजा गुर प्यारियों आपू बने गुरू होर दो चा रखरानों जोड़के एक पंगती बना लन दे कहन दा आ नाम है एनू जपन है मारा ही कहन दे काउन नाम केड़ा नाम पाई केड़ा नाम जपिए केड़ा नाम लईए कोई कहन दा मेरे कोड़ो नाम लईए के कोई कहन दा मेरे कोड़ो नाम लईए कोई कहन दा मेरे कोड़ो नाम लईए कोई कहन दा मेरे कोड़ो नाम लईए और इथे गुरू प्यारियों गड़ियों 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 परके आयत वार आले दिन तुरियां जान दियान अखवती गुरु जड़े बड़े बठे जड़े नाम दी यहों बंड कर दे ने जमें वस्तुवां बंड नी दिया ने तानुगुरु ते एक बाहदर साह माराज केंदे ओ नाम जड़ा पवसागर तो पार करवा दे ओ केंदे कितों परापत करिये ते केड़ा नाम है ओ काउन नाम गुर्जा के सिमर है जिसनों गुरु तो लेके सिमर ये ओ केड़ा नाम है गिड़ा पवसागर तो पार करा दे इने सवाल गुरु प्यारी हो तानु गुरु ते एक बहादर सा है महाराज ने सनु की ते ने पहला सवाल की ते प्रानी काउन ओपाओ करे है किड़ा ओपा करे दुजा काउन करम तीजा बिद्या कहो कैसी चौथा तर्म काउन फुन करे पंजमा काउन नाम गुर्चा के सिमरे पंज सवाल की ते ने जाते पगत राम की पावे जम को तरास हरे जी दे नलवाई गुरु दी पगती मिल जे महुत दा पैख खत्म हो जए जमा दा पैख खत्म हो जए दस्सो केड़ा नाम है केड़ा तर्म है केड़ा कर्म है केड़ी बिद्या है केड़ा कर्म है ये सवाल की तेने गुर प्यारियों सिखा नो सवाल की तेने सानों सुन नाड़या नो सवाल की गुरबानी दी एक विशेष्टा है गुरबानी जे कुसे गुरु पियारियों कंड़ियों ये लो आल मंडव सुझे चोबू लो उजुआ पौन महिन हिर और हमें लोस्ताने और भिडालेजिदू अवे Сवते मैं शुछवू, और सरद nasal कंड़ियू। टम का भी गड़त है, पुछी ओ, सही की है, पता नहीं है, फलाना रा भी ठीक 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 नहीं है, पुछी है, भी पाई फिर ठीक रस्ता केड़ है, कहने पता नहीं ह जलत केनाँ भीकादे वास्ते हैं, पल्पाना भी माड़ा है, फ्लाना कर्म माड़ा है, फ्लाना कर्म मी बाड़ा है, फ्लाना कर्म मी माड़ा agreeing, देखो साठे मात गुर में Hawi माड़ा व stör सुन समझायां है कि हम नहीं चंगे बुरा नहीं कोई। ते साड़े मात दे विची गुर प्यारियों जादा तर एग अल्ला गुर प्यारियों आज बाओद उबर रहिया ने ओवी मारा ओवी मारा ओवी मारा ओवी मारा ओवी मारा कोई ऐसी शक्सियत नहीं कोई ऐसा व्यक्ति नहीं कोई ऐसी संस्था नहीं कोई ऐसी संपर्दा नहीं जिदी गुर्प यारी वासी पंडी नहीं कर रहे जिदी असी बदखोई निकार रहे, बदनामी निकार रहे कोई किसे दी लगया पया है, कोई किसे दी लगया पया है कोई किसी संस्था दी लगया है, कोई किसे संपरदा दी लगया है कोई किसे व्यक्ति दी लगया है, कोई किसे व्यक्ति दी लगया है पर गुरुबाणी ती एखासित है कि गुरुबाणी जे सवाल करदी है ते फिर नाल जवाब भी देन दी है। जवाब की देने होन तानुघ्रु ते ने एक बहादर सा महाराज ओ अपने गुरु प्यारि हो सुनना है। देखो, अगलियां पंगतियां देवेच उन पाथशा ने जवाब देते ने त्यांदे नाल सुनो, अगली पंगतियां पाथशा कहने दे काल मैं एक नाम किरपा निद जाहे जापे गत पावे काल मैं, काल मैं दा मतलब है गुरु प्यारियों एस कल जोग देवेच, कलेशां पर जोग देवेच इजड़ा समा चल दा है ना गुरु प्यारियों एक कलेशा नल पर या समय, कलेशा नल पर या करांदेवे चेकलेस, महलियां चेकलेस, शेरां चेकलेस, और देशां चेकलेस पाई Dimash, रिष्टेदारां चेकलेस चेकलेस है एककलेसा दा परियास समय है तानुगूरू ते एक बहादर सहै मारास lucky देने कालम एक नाम किर्फा निद निद दा मतलब है किरपा दा खजाना, बक्षिश दा खजाना, उन संसार दे विच बक्षिश दा खजाना की दे कोड़ है गुर प्यारियो, कौन है बक्षिश दा खजाना, बक्षिश दा खजाना जिड़ है, एक अकाल पर खवाई गुरु है, या गुरु है, ब्यक्ती बक् जे बारी मंगो दे देगा, तीजे बारी मंगो दे देगा, चोथे बारी मंगो ते ओड़ियां पैजानगी यां, पंजबे बारी मंगो जबाब दे देगा एक अकाल पुर्ख ते एक गुरु एक बख्षिश ताख जाना है बख्षिशां करी जानदा है करी जानदा है करी जानदा है बख्षिशां कदे मुकदियां नहीं है कदे खत्मी नहीं हुं दियां तान्य गुरु तेग बहादर साय महाराज की केंदे ने केंदे कलमें एक नाम करपा निद एस कलिसां परे जोगदे विच केवल ते केवल केवल ते केवल बक्षिश दे खजाने अकाल पुर्खदा नाम है जाहे जप है गात पाव है जिनु जापले कोई ते गती मिल जान दी है मुक्ती मिल जान दी है छुटकारा मिल जान दै ते गात दा मतलब है गती गती दे दो अर्थंदे ने एक गती दा अर्थंदे है रफ्तार ते एक गती दा अर्थ है अवस्था मुक्ती कहलो उच्ची अवस्था ब्रम ज्यानदी अवस्था मरज केंदे उच्ची अवस्था मिल जानदी है गती हो जानदी हो दी छुटकारा हो जानदे छुटकारा की देतों जमा तों जिदा जिकर रहाओ दी पंक्ती चीकीते जम ते जम को तरास हरा है जमा दा पै खतम हो जान दे जमा दा पै खतम होना गुर प्यारियों ये समझे लो अवस्था उच्ची बना देन दे विकारा तो छुटकारा हो जाए काम करोद लो मोह हंकार हो मैं आदक तो छुटकारा हो जाए मौत दा पैख खत्म हो जाए जीवदी अवस्था उच्छी हो जाने ये माराज इथे केंदे केंदे अवस्था किमें उच्छी होगी जे केंदे बक्षिश दे खजाने अकाल पुर्खदा नाम जपेगा कोई एस कलिसां पर समय दे अंदर इस कलिसां पर योग दे विच इकी नाम है गुर्खदा वाही गुरुदा नाम है जाहे जपे गात पावे जीनु जबन दे नाल मुक्ती मिल जान दी है उची अवस्था हो जान दी है इतान गुरुत एक बहादर साहे महरा आई दास ने और तर्म ता कैसा मनाहना इह बेद बतावै केंदे होर कोई तर्म और तर्म महराज ने कहा ना गुरु प्यारी ओ कौन तर्म तर्म कौन फुन करें तर्म केड़ा करें इते जबाब देने केंदे और तर्म ता कैसा मनाहन केंदे होर कोई तर्म ये दे बराबर नहीं है ये दे बराबर नहीं है की दे बराबर एक अकाल परखवाई गुरु दे नाम जपन दे बराबर यह हुई जवाब तान गुरु अर्जन देव जी महाराज बानी ची दिन देने सगल तर्म में है स्रेष्ट तर्म सारे तर्मा दे नालों स्रेष्ट तर्म किड़ हर को नाम जाप निर्मल कर्म जीव निर्मल कर्म करदे और वाई गुरु दी बंदगी करदे एक अकाल पुर्खनु तया हो दा है, एक अकाल पुर्ख दी अराधना कर दा है, केंदे ए सब तो वट्टा तारम है गुरु प्यारियों, सगल तारम में हैं, स्रेश्ट तारम, हर को नाम जाप, निर्मल कर्म, जीव निर्मल कर्म कर दा होए, जीव दी उठनी, बैठनी, तक् रगणी, वर्तवरहार, बोली, सब कुछ गुर्प्यारी जिड़ा है वो निर्मलोना चाहिद है, क्योंकि बिना गुणा तों कदे पगती नहीं हो सकती गुर्प्यारी उमारा ये बानी चेसी पढ़ देना वेन गुण कीते पगत ना होए, बिना गोण तार्ण कीतियां कदे पगती नहीं हो सकती ते जे गोण नहीं है बंदा पगती करन दावा करदे ते समझ लो गुर प्यारियो ओ पगती पाखंड है किसे ते दयाय नहीं करनी मैं पगती करदे सेवा नहीं करनी मैं पगती करदे किसे नो मिठा नहीं बोलना गालां करनी है मंदा बोलना है मैं पगती करदे किसे दा लोटके खाना है मैं पगती करदे नहीं गुरु प्यारे हो पगती करन दे लई नाम जपन दे लई जरूरी शर्त जड़ी सद्गुरा ने लाई है वो ए लाई है कि नाल जीवन भी पाक होना चाहिदा है जे जीवन पवित्तर है फिर गुर्प्यारियों पगती फड़ दिया होन जमीन है जमीन बंजर है जमीन नू बाहया नी गया जमीन नू गुर्प्यारियों जड़ा है वो वत्तर नहीं कीता गया ते ओदेच अपा बी बीज दिये ते ओ उगणा नहीं है उगणा नहीं है पैदा नहीं होना गुर्प्यारियों बी ओदेच स्याना कसान जड़ा है ओ बीज बीजन तो पहला खेत नू सवार दा है जोड़ वट आजान दिया ना फेरो देच बीप आँदाए ते बीप उंगरे आँदाए भीग उंगरे आँदाए इसे तरह गुरु प्यारियों जोड़ो मनुख अपणे आपने शुद करदाए ना फिर जोड़ों गुरु दान लेंदाए उद्वों फिर वाई गुरु दा नाके सम नाहन एह बिध बैद बतावं है और एघर का बैद भी दस देने। बैद जाना में नाम उत्तम सो सुनई है नाहीं। बैद जाना झाल ज़ने चार बैद है नो गुर प्यारईों? चार बेद ने हिंदू तरम दे वैसे बेद दा अर्थ ग्यान हुनना है गुरु प्यारियो बेद दा पाव ग्यान बेद भी जड़ा है उन्हें इनना चारां बेदां दे भी गल ला लो चाहे ग्यान दियां गल ला लो एभी सारे एहुई कहन देने बैद भी एहुई कहन देने कि ए पाई एदे वरगा कोई तारमनी यह वैसे यह थे बैद दे ददेनों उंकड लग ज़िया थे मतलब ग्यान बहुँआचक नहीं है ग्यान ग्यानदियां पुस्तकां, ग्यानदियां कताबां ग्यान वान पर्ख ओवी एहोई गलां कर देने एहोई बिदी दस देने के और तरम ता कैसा मनाहन एह बिद बेद बताव एए बिदी भी बेद दस था एतन गुरु ते एक बहादर सा है महाराज गुरु प्यारियो दस देने सान अगी गुर प्यारी ओ जिकर कर देने त्यान देओ सुख दुख रहत सदा निरले पा जा को कहत गुसाईं तानु गुरु ते एक बहादर साह माराज केंदे ने केंदे जा को कहत गुसाईं गो शब्द संस्क्रित दे इदा अर्थे तर्टी जा स्रिष्टी कह लो गो पाल स्रिष्टी नू पालना ला गो बिंद स्रिष्टी नू पैदा करना ला गो साईं स्रिष्टी दा मालक साईं मालक नू केंदे ता इते शब्द है गुसाईं मतलब जगद दा मालक, संसार दा मालक जा काओ कहत गुसाईं जिन्हों सिस्टी दा मालक केंदेने जगत दा मालक केंदेने काउन है गुर प्यारियो जिन्हों जगत दा मालक केंदेने बंदा जगत दा मालक नहीं है गुर प्यारियो हाँ समझने जरूर लग जानदा है कही आरे कोई राजा होंदा है ना कोई बादशाह होंदा है कोई यहों समझना लग जानदा भी मैं मालक है मैं अपनी स्टेट दा मालक है मैं अपनी राज दा मालक है पर मालक होंदा नहीं गुरु प्यारी है उन्हों पर्म पैदा हो जानदा है सत्ता दे नशे दे वेच उन्हों ए पर्म पैदा हो जानद है कि मैं अपनी स्टेट दा मालक हूं पर असल चो मालक हुंदा नहीं मालक जड़ है सारे जहान दा सारी स्रिष्टी दा उगर प्यारी एक कोई है उए अकाल पुर्खवाही गरू ते उधी विशेष्टा दा देने मालएं एक काँदे सुख दुख रह shiftков सदा नरलेपी उधी निशानी की है काँदे वो सदा नरलेप रहनदा है नरलेप उनों किसे दा लेश नी लगदा गुरु प्यारी यो लेप नी लगदा उस सुख ते दुख तो उपर उठे के रिए ना अकाल पुरु नों सुख ते ना दुख बियापदा ऐसी अवस्था गुरु प्यार ओदीक है ना इनु ब्रम ग्यान दी अवस्था केंदे ज़े इस अवस्था देवेच अकाल पुरख है गुरु है ति जहां वो सिख हो जएंदे गीडे गुरु नल जुड़के अकाल पुर्ख नल सूरत जोड लेंदे तान गुरु ते एक बहादर साहिब माराज केंदे सुख दुख रहत सदा नर ले पी जा को कहत गुसाई जिनु गुसाई केंदे ने जिनु मालक केंदे ने केंदे ओ वाहि गुरु है ते ओ वाहि गुरु सुख ते दुख दोमा तो उता है, दोमा तो उपर रह पाई ते एस वाई गुरु दा जड़ा नाम है ना ये सब तो वड़ा तर्म है ते उस नाम नू जपना जड़ा है सब तो वड़ा जीव दा कर्म है सारी स्वालां दे जवाब दे रहे ने सद गुरु ज़ा कर्म केड़ा बड़ा है नाम जपना तर्म केड़ा है वाई गुरु दा नाम अपा केड़ा है वाई गुरु दे नाम नु जपना ओस वाई गुरु दे नाम नु जपना जड़ा स्रिष्टी दा मालक है जिड़ा जगद दा मालक है जिड़ा दुख ते सुख तो उपर उठके रहनदा है ये तानुगुरु ते एक बहादर साय माराईदा साथ उन्हें के सवाल हो और पैदा हूं ना गुरु प्यारी हो कि ओ है कि थे जिड़ा नाम जपना सब तो वड़ा तरम है जिड़ा नाम जपना सब तो वड़ा करम है जिड़ा जिड़ा नाम जपना सब तो वदिया टांग तरिका उपा है जिड़ा नाम जपना सब तो स्रेश्ट बिद्या है इता दस्ता कि ओ वाहिगुरु जगद दा मालक है ओ दुख सुख तो उपर है और माराज किते हो लबी ये हो नो किते हो निमीत एक सुवाल पैदा हो गया ना गुरु प्यारी कि जिस वाई गुरु दा नाम जपना तरम है जिस वाई गुरु दा नाम जपना गिड़ा है वो सब तो वड़ा करम है जिस वाई गुरु दा ना लेना सब तो वदिया टांग तरीके है जिस वाईगुरु दा ना लेना है सब तो वदिया सिख्या है बिद्या है ओ वाईगुरु सृष्टी दा मालक सुख दोख तो उपर है पर ओ वाईगुरु है कि थे महराज ता आखरी पंक्ती दे विच्च Tan guru तेग बहादर साय महराज इस सवाल दे एंदे सो तुम्ही महें बसाई नरंतर कि ने पाई He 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 तो हाड़े च बस दा पर आए सो सो दा मतलब है ओ तुम्ही महें तो हाड़े अन्दर तुम्ही महें तो हाड़े अन्दर ही बसाई बस रहे है नरंतर लगातार बस रहे है continue बस रहे है जदो तो तुसी जगत चाहिए हो ना या माता दे गर्ब चाहिए हो उदों दाई बस रहे है उदों दाई बस रहे है उदों दाई बस रहे है कमाल दी गल्ला है गुर प्यारी हो कि सानू देशदा नही है तन गुरू तेग बहादर साय महराज एक उधारन देने केंदे नानक दर्पन नियाई सो तुम ही मह बसा नरंतर ओ वाई गुरू तो अड़े अंदर लगातार बस रहे है किमें बस रहे है केंदे दर्पन नियाई जिमें दर्पन शीशा शीशे दे वेच अक्स शीशा होंदा ना बुरू पयारे है असी शीशे दे मुरेख ख़ड़ दिये तई ओधेचो साड़ा अक्स सहनो नजर पेंदा बस जिमें अक्स शीशे ची देशhington थे ना ओमें साड़े अंदर अकाल पुरुख है उमें साथीं अंदर वाही गुरू है कatique नानक दर्पन नहाई दर्पन दे नहाई दर्पन शीषे नो कहधन देने नहाई तो मतलब ऑवांग जमें शीषे चाकस देए शीषे चाकस अवांग वो अकाल पुरक साथीं अंदर है पर जे शीशे ते तूड़ जा मजे फेर गर्द जा मजे शीशे ते फेर फेर अक्स दखाई दिन्दा है गुर प्यारी हो बिलकुल भी नहीं पाफ शीशे नो गुर प्यारी हो लग जे शीशा पाफ ना पर जे साड़ा अक्स दाखाई दियंदे, बिलकुल भी नहीं उन साड़े अंदर अकालपुर्ख एंग हैं जमें शीशे देविच था, साड़ा अक्स दियंदे इमें साड़े मन देविच अकालपुर्ख है पर एक सवाल पैदा होगया गुरु प्यारी हो कि वो सानु दखाली नहीं दे रहे है दखाली इस करके नहीं दे रहे है क्योंकि गर्द जम्मी होई है गर्द जम्मी है गर्द का दी जम्मी है गर्द भी थोड़ी मोटी नी जम्मी बहुत जादा जम्मी है और सब तों मोटी गर्द जड़ी जम्मी है ना ओ जम्मी है हो में दी हो में दी गर्द जम्मी होई है ते तान गुरु तेग बहादर साय महाराज गुर प्यारी जड़ा उन्नीमा सलोक है ना ओदे वेच हो में दी गल कर देने देखो किड़ा मेल मेले है सबब कि ओधे चो हो में दी गल कर देने जेडी गर्द साड़े मन रुपी शीशे दे उते जमी होई है ना जिस कारण सानू अक्स नहीं दखाई दिन दा अकाल पुर खड़ा ओ अक्स हो में दी है ते हो में दी अक्स दा जिकर जिड़ा है को गुर प्यारी हो तानू गुरु ते एक बहादर सा है महराज सलोक चिकर देने कि आख देने गुर प्यारी हो ते आन देओ केंदे जेहे प्रानी हो में ता जी जिस प्रानी ने हो में चाड़ देती पानी उन्दा ना साफ छपड़ दा पानी जा चील दा पानी जा तलाब दा पानी जदो आसी ओस पानी दे कंडे ते खड़ो के पानी वाल चाहत मार दें है निरमल पानी हो भी साफ पानी हो साफ पानी हो वी, सानु अपना चिरा पूता नहिता है पाल जेखे पानी देना ये दर्पन है, दर्पन कहलो इनू निर्मल पानी बांग कहलो, इदे अंदर जिदो उसी चात मार दे हैं ना, ते सानु की नजर हो दे है, मैं बड़ा, मेरी दौलत, मेरा परवार, मेरे पुत, मेरी यातिया, मेरे याउदे, मेरी विदबता, सानु वाई गुरू दखाली ने देंदा, जिदों उसी चात मार दे हैं, अपने जशानो को पुछई लंदाए, कौन हो, उसी चात मार दे हैं, ता सानु फर मैं नजर्रा हो दी है, उसी फर ओही बोल दे है, तो कि मैं, मैं जड़ी है जिन्हों हूमें कहाएदये ने हैं इती गुरु प्यारियो गर्द्यो इती पर्त दिर्ज्डी एए उस हाटे मानरुपी शीशे दे हूते कहलो मानरुपी नर्मल जल दे हॏदे हुते कहलो जम्मी हुए है तो गुरु टेह्ट बहादरर साय मारे सलोक भचे कहन देने केंदे जेहे प्राणी हो में तजी जिस प्राणी ने हो में छड़ती मरा जिके में छड़ती केंदे करता राम पच्छान पच्छान दा मतलब है पच्छानना जानना साज पौनी करता दा मतलब है सरिष्टी दा सरजन हार ते राम दा मतलब है रमें होया केंदे जिसने सारे जगत दे विच रमे होए सिर्जन हार अकाल पर खनाल साज पाके अपनी हों में छाड़ती उन्हें साज के में पाऊओगी साज पाऊओगी गुरू प्यारी हो गुरू नाला सिद्धी अकाल पर खनाल साज नहीं पैनेंगी साड़ी जिसने सर्जन हार अकाल पुर्खनाल गुर्खनाल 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 गुर मान साची मान केंदे पाई एगल सची तरह मान देवेच समझ लओ मान लओ ओ केंदे प्राणी मुकत है कहो नानक ये शिरी गुरु नानक देव जी माराज सत्संगियानों समझाओ आखो के पाई पुर्खो ओ प्राणी मुकत है केड़ा पराणी मुकत है केंदे जिसने वाई गुरु नाल सांज पाके हो मैनू छड़दा ते हो मैनू किने छड़दे है जिने वाई गुरु नाल सांज पाली ते वाई गुरु नाल सांज किमे पेंदी है वाई गुरु दा नाम जपके बाई गुरु दी बंदगी करके बाई गुरु दी पगती करके एतन गुरु ते एक बहादर सहा है माराज गुरु प्यारियों सानु समझाओ देने जड़ी असी सेवा कर दे है ना इस साड़ी गुरू नाल साज पेंदी है सेवा कर देनाल गुरू नाल साज पेंदी है जदो असी प्यारी हो गुरू दे द्वार आके सतसंगत कर दे है साड़ी गुरू नाल साज पेंदी है जिदो असी नितनेम कर दी है गुरू ना साज पेंदी है जिदो नितनेम कर दी है गुरू ना साज पेंदी है जिदो गुरू ना साज पेंदी है फिर गुरू साड़े माननों साड़े ताननों निरमल कर दा है जिदो साड़ा मान तान निर्मल उन्दा जानदा है फिर साड़ी अकाल पुर्खनाल साज पैनी शुरू हो जानदी है गुरू प्यारे साड़ी अकाल पुर्खनाल साज पैनी शुरू हो जानदी है यहोई कारने कि ऐसी गुरू दा सतकार करती हैं और गुरू दे सिखां सेवकां दा भी सतकार करती हैं उनना सिखां सेवकां दा सतकार करती हैं जिनाने गुरू ना सांज पाई है गुरू ना सांज पाके जिनाने अकाल पुर्खनाल सांज पाले ते अकाल पुर्खनाल सांज उनना दी पई गुरुनाल सांज उनना दी पई जिनना ने सेवा कीती सेवा करवाई कल पंथरतन बाबा हरबन सिंग जी कार सेवा बाले जिनना दा गुर प्यारियो जिड़ा है याद मनाई है इस अस्थान दे उते, रात समाग मुए या बहुत बड़ा असी क्यों मना रहे हैं ओझे महापुर्खां दे याद क्योंकि इननरे सेवा कीती और सेवा करन दे लई संगत्नू प्रेरत कीता है संगत उन्हों प्रेरना दिती है कि पाई सेवा करनी चाहिए दिया है पाई सेवा करनी चाहिए दिया है असी जमें सिंग साब जी ने दसे है कि अज बाबा जांग सिंग जी दे नाम दे उते हैं यहाँ पारज़ें उर्ण जयाँ करण वाँ ज्यूंग सेवा कर वाँदिया उदी वी गुरु ना सांज जुन्दी गुरु ना सांज परमैशवर नाल सांज। वाई गुरू नढ़ सांज क्यों कि गुरू कारजी ये करदाए गुरू प्यारी ुप ये जीव जीव दी सांज अकालपुनल नार पवाउन तब्यों। दाद मुख नारजाए वो गुरू करदा है इस करके इसी गुरूदे दवार होने है गुरू दे कोड़ चाल के हो नहीं तानु गुरू टैख बहादर साय माराज गुरू पैरियू जिना युश शताब्दी मना रहे ना चारसौ साला ओ तानु गुरू टैख बहादर साय माराज सानु सम्झाऊँ देने कें अच Five अच़् और कें मैल जम्मी है उस हो में दी मैल दे होते हो में दी काई दे होते फिर बाकी बकार जम्मे हो इने कि ते काम जम्मे है करोद जम्मे है हंकार जम्मे है इर्खा जम्मी है पर्त दर पर्त जम्मे हो इने सारे बहुत मोटी पर्त है चोटी पर्त नी है बहुत मोटी पर्त होई पई है केंदे बड़ी मोटी पर्त है, हुन असी बंदन जबदे होए हैं, इस मोटी पर्त दे कारणी सद्धा जिड़ा है, मौत दा पैसा नू परिशान कर रहे हैं, जमा दा पै परिशान कर रहे हैं, ते तनगुरु तेग बहादर साय माराजी केंदे फिर केड़ा उपा करोंगे, इस पर्त नो हटाउन बासते, हुमे नो हटाउन बासते, बिकारा नो हटाउन बासते, केड़ा उपा करोंगे, केड़ा तरमतार्न करोंगे, केड़ा करोंगे, केड़ी बिद्या परापत करोंगे, केड़ा नाम जपोंगे, ते फिर सारे सुवालां दा उत्तर माराज ने द बाकी विकारां दिया परतना खटम हो जाने गी हैं निर्मल मान जीड़ा है ओ हो जाएगा जदो उसनी निर्मल मन देवेच चाट मारांगे ना ग्रू प्यारे हो फिर जीड़ा गुर प्यारे हो सानों दखाई दाएगा ओ बस अकाल पुर खेवाहे गुरू है पागत कबीर जी ने भी ये होई किया कबीर तू तू करता तू हुआ मुझ मैं रहा नहू जब अपा परका मिट गया जात देखाता तू जदो अपने प्राइदा पेद खत्म हो गया ना फिर ता जुद्धर नजर मारी बस तू ही तू नजर आया तू ही तू नजर आया परका दू जदो अपने प्राइदा पेद खत्म हो गया ये अपने प्राइदा जड़ा पेद है ना गुर प्यारियो ये समझ लो हुआ मैं आए तान गुर ते एक बहादर साय माराज सलोक दे विच्च सानू समझाओं देने जह प्राणी हो में तजी करता राम पच्छान सिरिष्टी दे सिरजन हार सरव व्यापी अकाल पुर खनल साज पाकी जिड़े प्राणी ने हो में छड़ देती कहो नानक वह मुक्त नर ओ मुक्त है इनसान कास तो मुक्त है काम तो मुकत है, क्रोध तो मुकत है, लोब तो मुकत है, हंकार तो मुकत है, इरखा तो मुकत है, निंद्या तो मुकत है, चुगली तो मुकत है इन निशानियां दस देने गुर प्यारी साथ गुरू जी कहने कहो नानक वह मुकत नर इह मान साची मान इस गलनू मानचे सच्ची तरह मानलो पाई चंगी तरह मानलो निशानी आए मुक्त प्राणी दी एतान गुरु तेग बहादर साहिए महाराज ने गुर प्यारियो सानू एस उन्नी में शबद ते उन्नी में सलोक देवेचे सिख्या देती इन्दे नाली निस्चत कीता समाओ चुके है अपां समाप्ती कर देए बहुत बहुत आप सारी संगदा जे थेते दिलो तानवाद ते मान जोक सिंग साहिब यानि रंजी सिंग जी मुक गरंथी गुरु दरा बंगला साहिब और दिली सिख्य गुरु दरा प्रबंदा कमीती सब्दई बहुत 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 तानवाद आउ गुरु पयारियो श быть दियां आखरीया कंकितियां पढ़के अप अपां गुरु पयारियो समाप्ती करे सुख दुख रहतो सदा निर लेपी जा कव कहत गुसाई सो तुम हे मह बसे नरंतर नानक दर्पन न्याई जिह प्रानी हो मैंत जी करता राम पछान कहो नानक वह मुक्त नर इह मन साची मान वाहे गुरुजी का खालसा वाहे गुरुजी की फते